हेलो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल मरीन वर्ल्ड में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको LIC G1 AXE Pension Plan के बारे में डेटेलन बताऊंगा दोस्तो वीडियो मागे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेश्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करिजेगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंट के साथ इसे सेर जरू किजेगा तो चली दोस्तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो इस वीडियो में हम आपको LIC G1 Accept Pension Plan क्या है LIC G1 Accept Pension Plan के फीचर्स क्या क्या है इस प्लाइन के बेनेफिट्स क्या क्या है इस प्लाइन के लिए disability criteria क्या क्या है इस प्लाइन की premium कितनी होती है और LIC G1 Accept Pension Plan को आप कैसे खरीदें इन सबी बातों को आज की इस वीडियो में मैं डीटेल में बताऊंगा इसलिए इस वीडियो को अंतक जरूर देखेगा दोस्तों LIC G1 अक्षय पेंशन प्लान एक नन लिंक्ड नन पर्टिपेटिंग इंडिविज्वल इमीडियेट एनुटी प्लान है यानि कि ततकाल वर्सी की योजना है दोस्तों इस प्लान में पॉलिसी धार के पास एकमुस रासी के पेमेंट पर दस उपलब्द ऑप्संस मे से एनुटी के टाइप चुनने का आपको मिलता है एनुटी रेट्स की गैरेंटी पॉलिसी के सुरुआत में दी जाती है और यह जीवन भर यह लाइफ टाइम पेबल होती है दोस्तों LIC G1 अक्षय पेंशन प्लान को आप आफ लाइन या फिर ऑन लाइन माधियम से खरीच सकते हैं दोस्तों बात करें LIC G1 अक्षय पेंशन प्लान के फीचर्स की यानि के विशेस ताओं की तो दोस्तों LIC G1 अक्षय पेंशन प्लान आपको एक पेंशन प्लान का बेनिफिट देते हैं पेंशन बेनिफिट के साथ साथ यह आपको लाइफ कवर भी प्रवाइड कर होता है दोस्तों अब हम बात करते हैं कि LIC G1 अक्षय पेंशन प्लान के लिए क्या-क्या eligibility criteria है यानि कि क्या-क्या पातता हैं दोस्तों इस प्लान की minimum entry age 30 साल है वही maximum age at entry 85 साल है 85 years है दोस्तों इस प्लान की minimum purchase price एक लाख रुपए है वही maximum purchase price की कोई limit नहीं है इस plan में annuity mode की बात करें तो यह monthly quarterly half yearly या annually option में उप्लावद होते है इस plan की minimum annuity की बात करें तो यह 1000 रुपए पर मंद है 3000 रुपए पर quarter है 6000 रुपए पर half yearly है और 12,000 रुपए पर अनम है दोस्तों LIC G1 accept pension plan online और offline दोनों माध्यमों से आपकी swapping के लिए उप्लावद होते है online माध्यम से आप इसे LIC की official website पर जाकर आसानी से खरीज सकते हैं जबकि offline माध्यम से आप insurance agent के माध्यम से या फिर mediator के माध्यम से आप इस plan को खरीज सकते हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को LIC G1 Accept Pension Plan क्या है इसके बारे में डेटेल से बताया है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने फ्रेंड के साथ इसे शेयर जरू कीजेगा और अगर आप चानल पे ना है तो इसे जरू सब्सक्राइब कीजेगा मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन आर, ढहाँ है दो ये जरू सब्सक्राइब का पार ओक कीजेगा दोस्तों और आपक